StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
आपने कई बार सुना होगा कि हम जब किसी को पैसा ट्रांसफर करते हैं, चाहे किसी के वॉलेट में करें या यूपीआई के थ्रू करें, कई लोग मना कर देते हैं कि हमारे पास पेटीएम नहीं है या हम पेटीएम पे नहीं लेना चाहते। आम बात है, कई बार होता है, स्पेशली टैक्सी ड्राइवर्स के साथ होता है, जो बोल रहे हैं कि आप पेटीएम लिंक्ड पेमेंट ना करो, आप हमें डायरेक्टली पे कर दो या कैश पे कर दो, यानी कि वो पैसा लेने से मना कर देते हैं। लेकिन आगे चल के अगर वो पैसा लेने से मना ना कर पाए तो इसी बारे में जानेंगे आज इस कॉन्सेप्ट को digital rupee के माध्यम से। digital rupee, जिसको e-rupi भी कहा गया है, उसका डिटेल्ड एनालिसिस प्रस्तुत करूंगा मैं, आपका दोस्त, host, educator, mentor, teacher Ayush Sanghi. मैं आप सभी का स्वागत करता हूं study IQ IAS पे। StudyIQ IAS भारत का सर्वश्रेष्ठ यूट्यूब चैनल है जो आईएएस exam की तैयारी स्टूडेंट्स को करवाता है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि ये हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं और जो पीपीटीज मैं यूज कर रहा हूं आपको पढ़ाने के लिए, ये हमारे टेलीग्राम हैंडल पे अपलोडेड है, आयुष सांघीज आईएएस अकेडमी। तो यहां इसको सब्सक्राइब करें, हमारे साथ इंस्टा पे और ट्विटर पे भी जुड़े, जिससे कि आपको latest updates with respect to examination, news bites, current affairs और कुछ तरह की एनालिसिस बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से आपको प्रस्तुत करी जाती है। तो ट्विटर और इंस्टा पे हमारी रील्स, हमारी एनालिसिस होती है और टेलीग्राम पे आपको एमसीक्यूज और उसके साथ साथ पीडीएफ्स भी प्राप्त होंगी। तो सबसे पहला जो सवाल उठता है वो ये है कि e-rupi यानी कि सेंट्रल बैंक की Digital Currency, जिसे कहा गया है CBDC, हाल ही में लॉन्च हुई है, वो है क्या? What is it? तो जैसा मैंने आपको अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि वो पैसा लेने से कोई मना नहीं कर सकता। Nobody can refuse that, that payment. Electronic rupee, digital rupee. तो digital rupee एक ऐसी चीज है जो कि आपकी लाइफ को आसान बनाती है और साथ ही साथ आपको क्रिप्टो होल्ड करने का सेटिस्फैक्शन भी देती है कि हमारे पास क्रिप्टो करेंसी है। आज की डेट में क्रिप्टो होल्ड करना एक फैशन स्टेटमेंट बन गया है कि भाई मेरे पास क्रिप्टो करेंसी है, फलाना क्रिप्टो करेंसी है, इतनी है, डोजे कॉइन है, लूना है, वगैरह वगैरह, टेरा है, एथीरियम है। तो डिपेंडिंग कि हमारी अफोर्डेबिलिटी पावर कितनी है, हम उसे होल्ड करते हैं। वो ही चीज आरबीआई ने रेप्लिकेट करी है Digital Currency के रूप में। तो Digital Currency एक ऐसी करेंसी है जिसमें हमें क्रिप्टो के फायदे भी मिलेंगे, यानी कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी द्वारा रूट करी जाएगी। और उसी के साथ साथ आरबीआई ने Digital Currency को लीगल टेंडर की तरह भी एक्सेप्ट करा है। I repeat, it has also been accepted as a legal tender. तो जब हम इसकी बात करते हैं, when we talk about this, तो e-rupi जो है इसके दो फीचर्स वो क्या है?
First is it is a crypto currency. ये जो है एक क्रिप्टो करेंसी है, यानी कि ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से रन करी जाती है और ये भी वर्चुअल फॉर्म में होल्ड करी जाती है। वर्चुअल फॉर्म में ये वॉलेट्स में होल्ड करी जाती है। It is held in wallets. जिस तरीके से हम तमाम क्रिप्टो करेंसीज को वजीरएक्स और बाइनेंस और ऐसी ऐप्स में होल्ड करते हैं या वॉलेट्स में होल्ड करते हैं। लेकिन इसकी खास बात यह है कि ये जो है लीगल टेंडर है। आई रिपीट, ये लीगल टेंडर है, जिसका मतलब ये फियाट मनी की तरह है और ये पूरी तरीके से एक्सेप्टेबल होगी पूरे हिंदुस्तान में सारे मर्चेंट्स के द्वारा ये लीगली एक्सेप्टेबल होगी, यानी कोई भी इसे मना नहीं कर सकता। Nobody can refuse this money. अगर आपके हाथ में सौ रुपए का नोट है, if you have a hundred rupee denomination note और आप इसे लेकर जाएं तो आरबीआई आपको ये सौ रुपए जरूर देगा। अगर आप पेटीएम का पैसा लेकर जाएं तो आरबीआई बोलेगा मना कर देगा, it would refuse, क्योंकि पेटीएम लीगल टेंडर नहीं है। पेटीएम के अंदर आपका पैसा पड़ा है वो आपका रिस्क है, कल को पेटीएम डूबता है वो हमारा रिस्क है। लेकिन अगर लीगल टेंडर के तौर पे जो हमारे पास सौ रुपए का नोट है वही चीज हमारे पास e-rupi के रूप में है, तो कोई भी वो पेमेंट लेने से मना नहीं कर सकता और आरबीआई वो पेमेंट या वो पैसा हमें डिनाई नहीं कर सकता। तो ये दोनों चीजों के फायदे जो है ये हमें मिले हैं किस रूप में? e-rupi के रूप में, इलेक्ट्रॉनिक रुपी यानी कि digital rupee के रूप में। तो जैसा कि मैंने यहां पे बताया क्या है, this is crypto currency plus fiat currency, crypto plus fiat. तो आइए देखें डेफिनेशन क्या कहती है। आरबीआई इंट्रोड्यूस्ड CBDC, जो कि करेंसी का ऑफिशियल नाम है, Central Bank Digital Currency, जो कि सौ रुपए का जो वर्जन है उसका डिजिटल वर्जन है, digital version of hundred rupee note in your pocket, यानी कि पूरी तरीके से कानूनन है, लीगल है। लीगल का मतलब क्या हुआ? It is liability of the RBI to return us that money. RBI के पास अगर हम जाएं तो उसको वापस करना पड़ेगा। Our legal obligation to accept it. यदि हम उसे किसी को दें तो उसके ऊपर ये चीज है कि उसे एक्सेप्ट करना पड़ेगा, क्योंकि वो एक लीगल टेंडर है। जैसे कि हम पांच सौ रुपए या सौ रुपए का नोट किसी को ऐसी दुकान पे जाके देते हैं, उसी तरीके से हम दे सकते हैं। तो ये लीगली एक्सेप्टेबल चीज है। फर्क सिर्फ इतना है कि इस पैसों को फिजिकल रूप में अपनी पॉकेट में ना रखकर हम कहां रख रहे हैं, हम एक मोबाइल वॉलेट में रख रहे हैं। It will be stored in your digital wallet on your smartphone instead of your leather wallet. तो जैसा मैंने आपको बताया, दोनों चीजों के फायदे, crypto plus fiat, it is freely convertible against commercial bank money. तो बैंक का पैसा जो है उसी की तरह ये भी एक रुपया है जो कि यहां पे हमें दिया जा रहा है।
तो दिस इज CBDC. अब आप बोलोगे भाई इसी तरीके से मोबाइल वॉलेट में मेरा यूपीआई का पैसा भी तो है। बिल्कुल सही बात है, मेरा भी यूपीआई का पैसा हो सकता है, या यूपीआई के थ्रू मैंने बैंक अकाउंट लिंक करके किसी और को ट्रांसफर कर दिया। बिल्कुल आप यही बोलोगे, तो इसमें ऐसा क्या डिफरेंट है, what is so different about it? Difference ये है, when we talk about UPI money और यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस मनी, उसमें और CBDC में डिफरेंस ये है कि यूपीआई का पैसा बैंकों के बीच में कई दिनों में सेटल होता है। It takes one day to one week to settle that money. मान लीजिए आप किसी दुकान पे गए, मर्चेंट को आपने क्यूआर कोड से यूपीआई आईडी स्कैन करा और उसके पेमेंट करी, हमें इंस्टेंटली मैसेज आ जाता है, विद इन सेकंड्स हमें एसएमएस आ जाता है और उसके पास क्रेडिट भी दिखता है। लेकिन एक बैंक से दूसरे बैंक में जो ट्रांसफर है, बैंक अकाउंट्स के बीच में जो ट्रांसफर होता है, उसको सेटल होने में कई कई दिन लग जाते हैं। It takes 24 hours to 1 week, एक दिन से एक हफ्ता लगता है। वो चीज CBDC में नहीं है। बैंकों का जो सिस्टम है उसे आरबीआई ने इस सिस्टम के थ्रू खत्म कर दिया, इंटरमीडिएरी सिस्टम खत्म कर दिया। ये करेंसी पूरी तरीके से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा कंट्रोल्ड है, wallet reserve bank of India द्वारा कंट्रोल्ड है। इसमें आपको बैंक्स का कोई काम नहीं है, बैंक्स का आपस का ट्रांजैक्शन का कोई मतलब ही नहीं है। तो हम जिस वॉलेट में पैसा डाल रहे हैं that is like cash in my pocket. मैं आपको देता हूं तो आपकी पॉकेट में कैश डालता हूं या आप अपनी पॉकेट में कैश रखते हो, बैंकों की जरूरत कहां हुई? सेम चीज आरबीआई ने रेप्लिकेट करी है Digital Currency में। UPI and other payments are made in real time, क्योंकि मैसेज आ जाता है हमें, and settled later between banks which work as intermediary. So the process of final settlement among banks take from one day to one week. लेकिन CBDC में एक एक पैसा, एक एक पाई transferred between two individuals will be settled immediately, हाथों हाथ, and do not require post transfer settlements which usually takes time and money. तो ये चीज प्योरली रियल टाइम में है, जहां पे पैसा दूसरे को ट्रांसफर हुआ, बैंकों का कोई काम नहीं है, सेटलमेंट में कोई डिले नहीं होगा। Real time as it is based on blockchain common ledger which is updated on both ends immediately with execution. ये दोनों तरफ से एग्जीक्यूशन के तौर पे बहुत अच्छी तरीके से बेस्ड होता है। ये डिफरेंस है Digital Currency होल्ड करने में और यूपीआई वॉलेट में, यूपीआई को बैंक अकाउंट से लिंक करने में या और किसी मोबाइल वॉलेट में पैसा होल्ड करने में। आशा करता हूं आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। तो अब जो है, अब ये सवाल आता है कि कितने टाइप की Digital Currency या e-rupi होती है। So e rupee is for general purpose and for wholesale purpose. I repeat, it is for general purpose and it is for wholesale purpose. General purpose का मतलब यह है कि जनरली जब हम किसी को ट्रांसफर करते हैं पैसा तो वो जनरल ट्रेड या जनरल पर्पस में आता है, जिसके लिए ये करेंसी, Digital Currency आराम से यूज हो सकती है। पांच रुपए, दस रुपए, बीस रुपए, पचास रुपए, सौ रुपए आप किसी को ट्रांसफर करना चाहें आप कर सकते हैं। ये जनरल पर्पस है, दिस इज इजीली एक्सेप्टेबल।
ऑन दी अदर हैंड, यदि होलसेल पर्पसेस के लिए है, यानी कि एक बड़े पर्पस के लिए है, उसके लिए भी Digital Currency यूज हो सकती है। पूछो कैसे? ऐसे कि जब इंटर बैंक ट्रांसफर्स होते हैं तो आपके पास Digital Currency एक बैंक में होती है और वो दूसरे बैंक को ट्रांसफर करी जा सकती है। तो Digital Currency जो है एक बैंक ने होल्ड, जैसे मैं होल्ड कर सकता हूं वैसी बैंक्स भी, भाई मेरे पास कैश होता है, बैंक्स के पास भी तो कैश होता है, तो उस कैश को होल्ड करना और उसी कैश के रूप में दूसरे बैंक को लोन देना, एक बैंक दूसरे बैंक को लोन देता है, उसको कहा जाता है होलसेल ट्रांसफर। उसके लिए भी Digital Currency यूज हो सकती है। सेकेंडली, बैंक्स जो अपना सीआरआर एसएलआर मेंटेन करते हैं, सीआरआर प्योरली कैश के रूप में, एसएलआर पार्शियली कैश के रूप में, वो जो कैश के रूप में मेंटेन होता है वो कैश भी होलसेल पर्पसेस के लिए यूज हो सकता है। उस कैश की जगह आप Digital Currency रख सकते हो। So it is intended for the settlement of interbank transfers and related large transactions. So to augment reserves held by banks, which is why they are designed for restricted access to select financial institutions. यहां पे दिया जा रहा है ये होलसेल पर्पस है, जनरल पर्पस जो आपके हमारे पर्पस के लिए यूज करा जा सकता है। तो जनरल पर्पस हुआ, होलसेल पर्पस हुआ, ये जो है ये इसका यूज है types of digital currency. So now coming to the reasons, ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि हमें Digital Currency को लॉन्च करना पड़ा? इसके कई सारे रीजंस हैं, तमाम रीजंस हैं, सारे रीजंस को आपको आज एक्सप्लेन करा जाएगा। ध्यान से सुनते जाइएगा कि ऐसी क्या बात हुई कि हमें इसे लाने की जरूरत पड़ी। क्या आपके दिमाग में कभी ऐसा वेग थॉट आया कि मेरे पास क्रिप्टो करेंसी होनी चाहिए, that I should have crypto currency? कभी आया है? तो अब जो है, अब उस थॉट को निकाल दें, क्योंकि आप क्रिप्टो करेंसी को officially issued regulated crypto currency को होल्ड कर सकते हैं। तो रीजंस जानते हैं इसके क्या है। तो जैसे कि आप जानते हैं, वॉलेट में पैसे होने का फायदा क्या है कि वो पैसा जो है आपका फिजिकल पैसों की तरह रिस्की नहीं है। फिजिकल पैसा आपका फट फट सकता है, गिर सकता है, चोरी हो सकता है, जेब काटी जा सकती है। तो Digital Currency का जो पैसा है वो एफिशिएंट है, वो उस मामले में सिक्योर है। कहीं कहीं फ्रॉड हो सकता है, अभी समझाते हैं आपको, लेकिन उस मामले में सिक्योर है और उसके साथ साथ उसके फटने का डर नहीं है, उसके जलने का डर नहीं है, उसके खोने का डर नहीं है। So it is efficient and cheaper. वो दो शब्द हैं, वो एफिशिएंट है और सस्ता है। एफिशिएंट कैसे है कि इंस्टेंट ट्रांसफर है, आपको पैसा देके खुले पैसे लेने की जरूरत नहीं है। अब आप बोलोगे ये तो चीज पेमेंट वॉलेट में भी मिलती है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये चीज ऑथराइज्ड है और ये अर्थव्यवस्था पे सस्ती पड़ेगी। आरबीआई का पूरे साल में करेंसी छापने का खर्चा तकरीबन 5000 करोड़ रुपए होता है। अब वो करेंसी को नहीं छापना पड़ेगा या उस करेंसी को कम छापना पड़ेगा। एक बार में तो रातों रात कोई चीज बदलाव नहीं आ सकता, इट टेक्स टाइम। तो उस समय के साथ साथ आप ये ध्यान रखें, ये आरबीआई अपना 5000 करोड़ का जो प्रिंटिंग का खर्चा है इसको कम कर सकता है, इसको मुख्य रूप से बहुत ज्यादा स्तर पे काट सकता है।
उसके साथ साथ खोने का, चोरी होने का, फटने का डर नहीं है। सिक्योर इंस्ट्रूमेंट है कि bank balances are insured up to five lakhs, very very important. कल को PMC bank, Punjab and Maharashtra cooperative bank, Yes bank या फलाना कोई और बैंक डिफॉल्ट कर गया, उसमें आपके मान लीजिए दस लाख रुपए थे, पंद्रह लाख रुपए थे, बीस लाख रुपए थे, वो बैंक डिफॉल्ट कर गया तो आपका पैसा सिर्फ और सिर्फ एक लिमिटेड अमाउंट तक इंश्योर्ड है, जो कि एक सरकारी कंपनी है DICGC, deposit insurance credit guarantee corporation, वो हमें सिक्योर करके देती है। पांच लाख रुपए तक वो अमाउंट सिक्योर है। तो यदि आपका पैसा पांच लाख से ज्यादा है तो आपको सिर्फ पांच लाख रुपया मिलेगा, बाकी का पैसा आपका डूब गया। लेकिन अगर उतना ही पैसा सात लाख, दस लाख, पंद्रह लाख रुपए आपके डिजिटल वॉलेट में digital currency के रूप में पड़ा है तो वो पैसा कभी डूबेगा नहीं। वो पैसा जो है वो आपको आरबीआई पूरा देगा, क्योंकि वो पैसा आपके कैश की तरह है। जैसे आपके पास कैश था वैसे ही आपके पास Digital Currency है। वो पैसा आरबीआई आपको ओ करता है, वो पैसा आरबीआई बेरर को ओ करता है। फर्क इतना है कि वो वर्चुअल करेंसी के टर्म्स में है। तो central bank money is the only asset in the domestic economy without credit and liquidity risk. कोई लिक्विडिटी रिस्क नहीं है। अगर वो पैसा है तो वो सेंट्रल बैंक मुझे ओ करता है, लेकिन अगर वो बैंक में है, बैंक डूब जाए तो मुझे सिर्फ और सिर्फ पांच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस का अमाउंट मिलता है। This cashless currency will be very environment friendly, very very important. आप कागज जो है वो यूज नहीं करोगे तो एनवायरमेंट फ्रेंडली होगा, ऑब्वियस सी बात है, it will be environment friendly. And e-rupee fully upgrades traditional currency into complete digital payment currency. ये डिजिटल पेमेंट करेंसी के रूप में जो है अपग्रेड कर दी गई है। तो ये इसके कुछ फायदे हैं। उसके सिवा एक बड़ा अच्छा फायदा इसका ये है कि सेटलमेंट का रिस्क नहीं है। तो क्या होता है जब हम किसी को चेक देते हैं तो मेरा अकाउंट मान लीजिए एचडीएफसी में है, किसी और का एसबीआई में है, मैंने यहां से चेक इशू करा, दूसरे के अकाउंट में रिफ्लेक्ट होने में कुछ टाइम लगता है और उसके बाद और थोड़ा टाइम लगता है जब बैंक आपस में पैसा ट्रांसफर करते हैं। मैंने किसी को टेन थाउजेंड रुपीज का चेक दिया, उसके अकाउंट में टेन थाउजेंड रुपीज रिफ्लेक्ट हुए, या मैंने किसी को एनईएफटी ट्रांसफर करा, आईएमपीएस किया, आरटीजीएस करा। बैंकों के बीच में आपस का सेटलमेंट थोड़ा टाइम लेता है। वो सेटलमेंट का रिस्क और वो सेटलमेंट का टाइम Digital Currency से कम हो जाएगा, क्योंकि आपको बैंक के थ्रू जाने की जरूरत नहीं है। You don't have to go through a bank. So CBDC will eliminate this by giving choice to market participants to choose various settlement options. But every transaction will be recorded using blockchain technology. तो इसमें आपके पास चॉइस है, आप बैंक के थ्रू करना चाहो आप Digital Currency के रूप में कर दो। Payment issued using CBDC is final, ये पूरी लीगल है, फाइनल है और पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट है और सिक्योर है, एकदम आईने की तरह साफ है, जिसकी वजह से इसका तीसरा फायदा आता है, क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है, क्योंकि ये सिक्योर है, इस वजह से हमें इसकी पूरी ट्रेल दिखती है। इसमें फ्रॉड होने के चांसेस कम है। मैं ये नहीं कह रहा फ्रॉड नहीं हो सकता, फ्रॉड हो सकता है। आप आप एक अकाउंट बनाओ, दो अकाउंट बनाओ, तीसरे अकाउंट बनाओ, दस अकाउंट बना लो, उसके थ्रू आप पैसा आप किसी के वॉलेट से उसके वॉलेट में, उसके वॉलेट से उसके वॉलेट में ट्रांसफर करो। लेकिन आप कहीं भी करो, क्योंकि ये पूरा सिस्टम डिजिटल है और ट्रांसपेरेंट है, इसको बाईपास करना बहुत मुश्किल है और इस सिस्टम को पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंसी के साथ देखना अगर फ्रॉड होता है भी तो भी वो आसान है। It is very easy. So online fraud programmable using cryptotech trail, इसमें पता चल जाएगी कि कहां से कहां गया, कहां से कहां गया, कहां से कहां गया। तो trail of money can be tracked, it reduces these fraud and investigation becomes easier. ये चीज आसान हो जाती है। तो अब देखिए इसका ये भी एक फायदा है। उसके बाद जो है सरकारी सब्सिडी, बहुत ही अच्छा पॉइंट है। गवर्नमेंट जो है डीबीटी के रूप में आज की डेट में पैसा ट्रांसफर करती है, चाहे वो एलपीजी गैस सब्सिडी के नाम पे हो, चाहे वो फर्टिलाइजर सब्सिडी के नाम पे हो। अब यही चीजें भारत सरकार Digital Currency के रूप में कर सकती है किसानों को कि फर्टिलाइजर करेंसी, फर्टिलाइजर सब्सिडी के नाम पे आपके अकाउंट में या आपके वॉलेट में Digital Currency आ गई। अब Digital Currency को आप जाके सिर्फ और सिर्फ फर्टिलाइजर कंपनी से यूज कर सकते हो। यदि आपने उसे फर्टिलाइजर के सिवा और किसी काम में यूज करा तो उसका ट्रेल भारत सरकार को पता चल जाएगा कि कितने लोग उसे काम के लिए यूज कर रहे हैं और कितने लोग उसे बिना किसी और चीज के यूज कर रहे हैं या बिना काम के यूज कर रहे हैं। तो ये ट्रेल जो है पकड़ी जा सकती है। Government subsidies can be better focused कि वो काम क्या वो सही तरीके से यूज हो भी रहा है या वो पैसा सही तरीके से यूज हो भी रहा है। Already due to digital ecosystem ये चीज ऑलरेडी है, जैम ट्रिनिटी, जनधन और आधार के थ्रू, इसके थ्रू और अच्छी हो जाएगी। तो it can be investigated reducing such fraud to zero, ऐसा फ्रॉड कम हो जाएगा। This improves delivery on targeted schemes of government, जैसे मैंने आपको बताया फर्टिलाइजर सब्सिडी। तो ये चीज जो है ये जैम के थ्रू हो रही थी, अब ये CBDC के थ्रू और इफेक्टिवली हो सकती है। It can happen through CBDC in a more effective fashion, और इफेक्टिव फैशन में हो सकती है। और इसकी वजहें जानते हैं और ये इसके फायदे भी हैं, बेनिफिट्स ऑफ हैविंग CBDC. ये चीज है कि पैसा ट्रांसफर करना कितना आसान या मुश्किल हो सकता है, हाउ डिफिकल्ट और इजी। आप जानते हैं भारत में इस साल तकरीबन रेमिटेंसेस के तौर पे 100 बिलियन डॉलर आने की संभावना है, 100 बिलियन डॉलर्स। मतलब जो लोग डायस्पोरा के नाम पे भारत के बाहर काम करते हैं, जिनको हम एनआरआई कहते हैं, वो एनआरआईज अपने परिवारों को वापस पैसा भेजते हैं उनका खर्चा चलाने के लिए, अपने माता पिता को, भाई बहन को, फैमिलीज को पैसा भेजते हैं। तो जो पैसा आता है उसमें बैंक्स बहुत हैवी कमीशन चार्ज करते हैं। I repeat, banks charge extremely heavy commission. वो कमीशन 5 से 10% तक रेंज कर सकती है। और वाइसी वर्सा अगर यहां से पैसा आपको बाहर भेजना है तो भी वो बैंकों के रूप में भेजोगे, उसमें भी 5 से 10% कमीशन जो है वो चार्ज करी जाती है। तो अगर 100 बिलियन डॉलर का पैसा रेमिटेंसेस के तौर पे आया, उस पे कमीशन अगर लोअर फॉर्म में भी लेके चले तो 5 बिलियन डॉलर तक हो सकती है। बहुत महंगा है पैसा भेजना, कमीशन के तौर पे आप इतना पैसा भेज रहे हो।
ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है बाईपास करने की कोशिश करी जा रही है और बैंक अकाउंट ट्रांसफर्स जो स्विफ्ट सिस्टम जिसे कहते हैं उसको बाईपास करने की कोशिश करी जा रही है थ्रू Digital Currency, ताकि इतनी फीस ना लगे जो बैंक फीस अपनी चार्ज करते हैं। कन्वर्जन चार्ज लगेगा, rupee to dollar, dollar to rupee, ये चार्ज लगेगा, लेकिन जो चीज यहां पे बताई गई है उस चीज का चार्ज वहां पे नहीं लगेगा, सिर्फ और सिर्फ कन्वर्जन चार्ज लगेगा। तो जैसे क्रिप्टो करेंसी को ट्रांसफर किया जाता है, उदाहरण के रूप में आपको बताया जाएगा, मेरे पास एक वॉलेट है, मैंने बिटकॉइन खरीदा, तो मैंने रुपए देके बिटकॉइन खरीदा और जो बिटकॉइन मेरे पास है वो मैंने अपने भाई के अकाउंट में ट्रांसफर करा जो कि जर्मनी में रहता है, और उसने वहां से वो बिटकॉइन बेचा और उसके बैंक अकाउंट में यूरो आ गए। तो इस तरीके से पैसा जो है वो ट्रांसफर करा जा सकता है क्रिप्टो के रूप में। It can be transfer in the form of crypto. अब इसी तरीके से मैं जो हूं, मैं digital rupee खरीदता हूं या digital rupee अपने वॉलेट में रखता हूं, वो digital rupee मैं अपने भाई के नाम पे ट्रांसफर करता हूं जो जर्मनी में रहता है, और उसके साथ साथ वो उस digital rupee को कन्वर्ट करवा सकता है यूरो में, छोटा सा कमीशन चार्ज देके, जो नॉर्मल कन्वर्जन रेट लगता है। इस तरीके से हमने जो है पूरा सिस्टम जो है बैंकों का वो बाईपास कर दिया। तो इसी तरीके से जो कन्वर्जन चार्ज है सिर्फ वही लगे, कमीशन के रूप में पैसा ना लगे। ये चीज बहुत जरूरी है कि आपके पास डॉलर है, आप डॉलर बेच के रुपया खरीदिए, डिजिटल रुपया खरीदिए आरबीआई की वेबसाइट से, आरबीआई की ऐप से, और वो डिजिटल रुपया अपने परिवारों को वापस ट्रांसफर कर दीजिए, उनके नाम पे ट्रांसफर कर दीजिए, तो आपको वो कमीशन नहीं देनी पड़ेगी। Reduce operational cost in managing physical cash and bring transparency. ये चीज करना बहुत जरूरी है। आज की डेट में 5 से 10% of transacted amount is taken by brokers and banks for cross border transaction, also taking many days to settle the transaction. एक तो दिन बहुत लगते हैं, महंगा बहुत है। India this year will receive hundred billion dollars in remittances, तो ये कॉस्ट कम हो जाएगी, दिस विल रिड्यूस, ये चीज कम हो जाएगी, क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स जो है वो आसान हो जाएगी, ट्रांसपेरेंट। इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम जो है वो क्या है? Currently, all transactions are carried out using SWIFT system, which makes such transaction firmly in control of the West and US dollar. वो यूएस डॉलर के कंट्रोल में सारी चीजें आ जाएंगी। अब या आती हैं, उसको हम इसी सिस्टम के थ्रू कंट्रोल कैसे करेंगे, तो आपको बताते हैं। इसमें एक ये चैलेंज भी है और इसी के साथ साथ एक सोल्यूशन भी है। चैलेंज ये है कि मेरी Digital Currency दूसरा देश क्यों एक्सेप्ट करेगा? Why would my currency be accepted by some other country? Digital currency. Physical cash आप किसी को दें और डॉलर खरीदें तो वो तो एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन Digital Currency कोई क्यों एक्सेप्ट करेगा? उसका सोल्यूशन ये है कि सेंट्रल बैंक्स को दूसरे देशों के सेंट्रल बैंक्स के साथ बात करनी पड़ेगी कि आप हमारे Digital Currency को एक्सेप्ट करें और हमें पे करें। अब आप पूछोगे दूसरा देश क्यों एक्सेप्ट करेगा? डॉलर इतनी स्ट्रॉन्ग करेंसी है, डॉलर बोलेगा नहीं, आप यूएस बोलेगा नहीं, आप डॉलर ही खरीदो, आप डॉलर से ही ट्रांजैक्शन करो।
तो यहाँ पे जो बात है वो क्या है, वो ये है, एक बड़ी सिंपल सी बात है कि यहाँ पे दूसरी कंट्रीज में ये पायलट बेसिस पे टेस्ट हो चुका है। चार देशों की Digital Currency ने आपस में ये चीज करी है, यूएई, हांगकांग, चाइना, जो यहाँ पे थाईलैंड, हांगकांग, चाइना और यूएई, इन चार देशों ने अपने CBDC को चारों करेंसीज के बीच में या चारों के बीच में इस तरीके से करा है। तो यदि हांगकांग से चाइना पैसा जाए तो वो चाइना का सेंट्रल बैंक कन्वर्ट करके चाइनीज युआन या आरएमबी दे देगा, नॉट युआन, आरएमबी दे देगा, और वहाँ से हांगकांग आएगा तो हांगकांग की करेंसी मिल जाएगी। हांगकांग से कोई दुबई जाएगा या दुबई का ट्रांसफर करेगा तो वहाँ पे दिरहम मिल जाएगा और दिरहम के रूप में यहाँ पे चाइना का आरएमबी मिल जाएगा। इस तरीके से यहाँ पे ये पायलट बेसिस पे टेस्ट हो चुका है। इस सिस्टम को कहा गया है एम ब्रिज, कि वो ब्रिज करता है दो देशों के बीच का gap. It is developing M bridge payment system backed by CBDC of these four countries. तो ये चारों इकट्ठे मिलके पायलट बेसिस पे इन्होंने ट्रांजैक्ट करा है एक सौ चौसठ पेमेंट्स को, एक सौ चौंसठ पेमेंट्स को, जिनकी वैल्यू बाईस मिलियन डॉलर थी, twenty two million dollars, effectively bypassing SWIFT payment network. तो स्विफ्ट जो पेमेंट नेटवर्क है इंटरनेशनल क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शंस का बैंकों के बीच में, अब वो इसके थ्रू हुआ करेगा। ऐसा नहीं है कि आप ये गलत इंटेंशन से कर रहे हो, आप ये ना समझे कि बाईपास कर रहे हैं तो कुछ गलत कर रहे हैं। इस सिस्टम के जो चार्जेस हैं और डॉलर की जो स्ट्रेंथ है उसे खत्म करने की कोशिश करी जा रही है। This is what is happening. और इसके सिवा जो आखिरी फायदा है वो क्या है, हमारे पास रिजर्व्स बहुत है, वी हैव रिजर्व्स, बहुत अच्छी बात है। रशिया के पास 600 बिलियन डॉलर के रिजर्व्स थे, डॉलर के रूप में डिनोमिनेटेड थे। अब, अब एक बात सोचो, वो उस पे सैंक्शंस लगा दिए गए जब उसने यूक्रेन पे अटैक करा, नाटो देशों ने सैंक्शंस लगा दिए। अब सैंक्शंस अगर लगा दिए तो रशिया का वो पैसा क्या यूज नहीं हो सकता? रशिया का पैसा यूज नहीं हो सकता, क्योंकि जितने रिजर्व्स हैं 600 बिलियन डॉलर के रिजर्व्स, उसके आधे रिजर्व्स दूसरे देशों में रखे हुए हैं। वो है रशिया का पैसा, लेकिन वो दूसरे देशों में होल्ड करा हुआ है। कभी भी रिजर्व्स का पैसा जो है वो एक देश, अगर हम क्लेम करते हैं कि हमारे पास इतने रिजर्व्स हैं, वो सारा पैसा हिंदुस्तान में नहीं होगा आरबीआई सरकार के पास। वो पैसा उसमें से काफी हद तक ऑलमोस्ट 40-50% जो पैसा है दूसरे देशों में होगा जिन करेंसी की डिनोमिनेशन। तो यूके के पास होगा, यूएस के पास होगा, जर्मनी के पास होगा, रशिया के पास होगा। तो अगर हमारे ऊपर सैंक्शंस लगे जैसे रूस के ऊपर लगे हैं, तो वहाँ पे उनका वो पूरा का पूरा जो फॉरेक्स अकाउंट है, रिजर्व अकाउंट है, उसे फ्रीज कर दिया गया। तो पैसा होने के बावजूद वो पैसा यूज नहीं कर सकते। लेकिन अगर यही Digital Currency होती तो Digital Currency वो खुद ही होल्ड करते और वो कभी भी उसे यूज कर सकते थे। दूसरा बैंक, दूसरी कंट्री उसे होल्ड नहीं कर सकती, क्योंकि डिजिटल तो डिजिटल है, कैश के रूप में है ही नहीं, वो उसे होल्ड कर सकते थे। उस चीज पे सैंक्शंस लगाना मुश्किल होता। So with CBDC, countries will be able to bypass SWIFT model, which makes them immune to Western sanctions. Sanctions जो है उस पे नहीं लगाए जा सकते। So the reduced threats of Western sanction, ये चीज यहाँ पे इंप्लाई हो गई है। Reasons behind its implementation, ये इसका रीजन है।
लेकिन कोई भी चीज जो है वो चैलेंजेस के बगैर नहीं आती, चैलेंजेस जरूर होते हैं। और वो चैलेंज क्या है? सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि आप इस चीज की लिटरेसी पूरे भारत भर में कैसे प्रोवाइड करोगे। भाई शहर के लोग तो वॉलेट जानते हैं और वो वॉलेट को समझते हैं, लेकिन बाकी जो लोग दूर दराज रहते हैं, गांव में रहते हैं, इंटीरियर्स में रहते हैं, उन तक आप इस चीज की नॉलेज कैसे पहुंचाओगे कि Digital Currency जो है आपके वॉलेट में ट्रांसफर हो गई, उसे जाके यूज कर लो। सरकार सब्सिडी के रूप, रूप में जो है वो कैसे ये चीज फैलाएगी, ये चीज समझाना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। इसकी लिटरेसी काफी जरूरी है। So penetration among masses can be challenging. If RBI gives interest as incentive, savings would move to CBDC. मतलब CBDC तो आप कर रहे हो, लेकिन CBDC जो है उस पर आपको इंटरेस्ट दिया जा रहा है। भाई बैंक में मुझे इंटरेस्ट मिलता है, CBDC का तो मुझे कुछ नहीं मिलता। CBDC में मैंने एक रुपए दिया, एक रुपए मिल गया, सौ रुपए का नोट दिया, सौ रुपए का नोट मिल गया। And destroy existing system and to incentive. तो एक इंसेंटिव दिया जाना चाहिए कि इस पे भी आपको इंटरेस्ट मिल रहा है। तो एक तो ये चैलेंज है, और दूसरा चैलेंज जो है वो ये है कि CBDC जो है जिस टेक्नोलॉजी पे चलता है, डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी, ये एनर्जी इंटेंसिव है, इसके लिए बिजली बहुत चाहिए। क्योंकि ये सिस्टम पूरी तरीके से डिजिटाइज है, बहुत मैसिव इसका सर्वर और कंप्यूटर सिस्टम चाहिए इस चीज को कंट्रोल करने के लिए, इस चीज को बेटर करने के लिए। तो जैसे ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को चलाने के लिए बहुत बड़ा सिस्टम चाहिए, उसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर सिस्टम CBDC को चलाने के लिए एनर्जी यानी बिजली की बहुत मैसिव रिक्वायरमेंट होगी। थ्योरेटिकली यूजिंग बिटकॉइन, बिटकॉइन की एक दिन में सिर्फ और सिर्फ आठ लाख सत्तर हजार ट्रांजैक्शंस हो सकती है। उसके मुकाबले यूपीआई पे 226 मिलियन ट्रांजैक्शंस होती है। हम ये चाह रहे हैं कि यूपीआई जो है वो Digital Currency में रूप के रूप में कन्वर्ट हो जाए, तो Digital Currency के रूप में कन्वर्ट होगी। Digital Currency की यदि 226 मिलियन ट्रांजैक्शंस होंगी, आप सोच के देखिए तो कितनी बिजली चाहिए होगी, कितनी एनर्जी रिक्वायरमेंट होगी, तो उसके लिए बिजली बहुत चाहिए होगी। तो ये इसके दो चैलेंजेस हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। तो आज की डेट में हम कहां खड़े हैं, where are we standing right now, ये चीज समझना, this is something that we have to understand कि where are we standing right now, ये चीज काफी जरूरी है। Where it stands, pilot projects are being carried out in India, पूरे भारत में चल रहा है। Full scale launch is yet to come. RBI जो है वो प्रिपेयर कर रहा है, will design infrastructure to augment and not replace the existing monetary system. क्योंकि देखिए फेजेस में धीरे-धीरे ये चीज होगी, एकदम से नहीं हो सकती। Globally China has taken lead with this number. अब देखिए यूएस इस चीज को नहीं मानेगा, लेकिन भारत को फिर भी Digital Currency के लिए बाकी सबसे बात करनी पड़ेगी, जिससे कि कहीं ना कहीं दूसरे देश भी इसको एक्सेप्ट करें। तो चीन ने यह काम करा है, उन्होंने लीड लिया है विद नंबर ऑफ पायलट्स, और भी देश ले रहे हैं। सो थाईलैंड, रूस, Europe are also quickly developing digital version of their currencies. तो ये एक मॉनेटरी सिस्टम यानी कि पूरे भारत के सिस्टम को कहीं ना कहीं चेंज करने की, चेंज करने का अपॉर्चुनिटी रखता है, ये सिस्टम रखता है। इसके साथ-साथ पूरी दुनिया का सिस्टम जो है वो चेंज हो सकता है, जहां पे चीज बहुत एफिशिएंट हो जाएगी, सस्ती हो जाएगी कंज्यूमर्स के पॉकेट पे यानी हमारे पॉकेट पे।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से ये क्यूआर कोड दिखेगा। ये e-rupi है, ये जब आरबीआई ने लॉन्च करा था तो उसमें ये चीज दिखाई गई थी कि क्यूआर कोड आप स्कैन करें और यहाँ पे पेमेंट एक्सेप्ट करें। ये एक वॉलेट का अकाउंट है, ये दूसरे वॉलेट का अकाउंट है। तो इस तरीके से ये चीज करी जा सकती है, this can be done. तो आप आशा करता हूं आपको ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ आया होगा। इसी के साथ साथ हम इस पे बेस्ड एक एमसीक्यू करेंगे और मेंस का एक क्वेश्चन करेंगे। उससे पहले मैं आपको ये बात बता दूं, यदि आप दो हज़ार तेईस, 2023 के एस्पिरेंट हैं तो सक्सेस इन Prelims आपके लिए one stop shop study I Q I S की टॉप फैकल्टीज लेकर आई है, जहां पे आपको पूरा का पूरा Prelims का सिलेबस लिमिटेड टाइम में क्रैश कोर्स के रूप में करवाया जाएगा। इस Batch का नाम है S I P plus success in Prelims plus, जिसमें टॉप फैकल्टीज जो है वो आप तक आ रही है ये कोर्स प्रोवाइड करने के लिए। इस कोर्स का एक बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस है, जो कि मेरा कोड यूज करने के बाद जो है आपको मिलेगा। मेरा कोड जो है, जैसा कि आप जानते हैं, it is Sanghi live, ये मेरा कोड है और इस कोड को यूज करके आपको ये जो कोर्स है ये छह हजार रुपए का प्राप्त होगा। This is for six thousand rupees. तो इसको सब्सक्राइब करें। अगर आपकी जान पहचान में कोई 2023 का अटेम्प्ट दे रहा है तो उनको बताएं कि 19 दिसंबर को study I Q I S पे शाम 7 बजे से पॉलिटी की क्लास स्टार्ट हो रही है। सारी टॉप फैकल्टीज आपको पढ़ाएंगी। सिर्फ और सिर्फ छह हजार रुपए में आप तक ये कोर्स पहुंचाया जा रहा है। कोड है एक ही है, सांघी लाइव। तो सांघी लाइव कोड यूज करें, S A N G H I live, और ये ऑफर प्राप्त करें। तो यहां पे क्या चीज बताई जा रही है देखिए, mBridge payment system is being developed as an alternate international monetary system. Which among the following countries not associated with it? Associated नहीं है। UAE, Saudi, Thailand and China. UAE है, थाईलैंड है, चीन है, इसके साथ हांगकांग चौथा देश है, सऊदी अरेबिया नहीं है। सो बी जो है वो पॉइंट गलत है। और जो मेंस का क्वेश्चन है वो क्या कहता है देखें, stability of Indian monetary and financial system is challenging task upheld strongly by RBI. Elucidate the challenges and benefits in introduction of digital rupee and ensuring stable financial system. ये stable financial system आप ensure करें। तो ये चीज जो है इसका जवाब लिखकर आप हमें भेज सकते हैं और इसी तरीके से हमें सराहते रहें। हमारे खूब सारे बढ़िया एनालिसिस आते हैं टॉपिक्स पे, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, इससे हमारा प्रोत्साहन, मोटिवेशन बढ़ता है। बहुत बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखें। Thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।